D P S Senior Secondary School Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelve, fifty percent discount on girls fees. Online admission open. Visit D P S Ajmer dot in.
Rajasthan में मानसून की सुगबुगाहट से एक तरफ तो बढ़ते पारे से राहत मिलना शुरू हुई थी कि भाजपा ने सूबे में सियासी पारा बढ़ाकर कांग्रेस नेताओं को फिर से बढ़ते तापमान का सामना करने के लिए मजबूर कर दिया है। ये सियासी पारा कुछ ऐसा बढ़ा कि कांग्रेस के बड़े नेताओं की निगाहें अब राजस्थान में जम गई है। इसके साथ ही कांग्रेस विधायकों को जयपुर के एक रिजॉर्ट में एकजुट करने का काम शुरू हो गया है। राजस्थान में सत्ताधारी ashok gehlot सरकार को राज्यसभा चुनाव से पहले अब ये लगता है कि भाजपा कांग्रेस में सेंधमारी कर सकती है और इसके लिए राजस्थान विधानसभा के मुख्य सचेतक ने राजस्थान में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो को पत्र लिखकर उसके बारे में अंदेशा जताया है कि विपक्षी दल कांग्रेस के विधायकों को खरीद सकते हैं। असल में पूरा खेल राज्यसभा चुनाव को लेकर है, जहां संख्या बल न होने के बावजूद भारतीय जनता पार्टी ने दूसरा प्रत्याशी मैदान में उतार दिया है, जिसके बाद राजस्थान की कांग्रेस सरकार ने राजस्थान की ashok gehlot सरकार को अस्थिर करने का आरोप लगाया है। कांग्रेस का कहना है कि भाजपा कांग्रेस के विधायकों को लालच दे रही है और कुछ विधायकों को पच्चीस करोड़ रुपए का ऑफर भी किया गया है। कांग्रेस को डर है कि भाजपा राजस्थान में गुजरात की तरह कोई बड़ा खेल खेल सकती है, लिहाजा इससे पहले ही कांग्रेस सरकार हर मोर्चे पर खुद को दूर करने की कोशिश में लगी हुई है और पार्टी के विधायकों को एकजुट कर रही है। कांग्रेस ने दावा किया है कि भाजपा ने विधायकों को लालच दिया है। इसके लिए विधानसभा के मुख्य सचेतक महेश जोशी ने ए सी बी को पत्र लिखकर राज्य का सियासी तापमान बढ़ा दिया है। जोशी ने भाजपा पर राज्य सरकार को अस्थिर करने के साथ ही कांग्रेस और सरकार समर्थक निर्दलीय विधायकों को अपने पाले में लाने के लिए लालच देने का आरोप भी लगाया है। जोशी ने पत्र में लिखा है कि भाजपा कर्नाटक, मध्य प्रदेश और गुजरात की तर्ज पर राजस्थान में भी कांग्रेस के विधायकों को लालच दे रही है। भाजपा कांग्रेस सरकार के समर्थक निर्दलीय विधायकों को साधने की कोशिश में है, लिहाजा इस पूरे मामले की जांच होनी चाहिए। हालांकि कांग्रेस ने अपने आरोपों में किसी भी नेता का नाम नहीं लिया है, लेकिन राज्यसभा चुनाव से पहले कांग्रेस ने दबाव बनाने के लिए अपना दाव खेल दिया है। असल में राजस्थान में राज्यसभा की तीन सीटों पर उन्नीस जून को चुनाव होना है। संख्या बल के आधार पर कांग्रेस पार्टी दो सीट आसानी से जीत जाएगी, जबकि एक सीट भारतीय जनता पार्टी के खाते में आएगी। लेकिन भाजपा ने अंतिम समय में अपना दूसरा प्रत्याशी भी मैदान में उतार दिया है, जिसके बाद कांग्रेस के खेमे में हलचल मच गई है। भाजपा ने राजेंद्र गहलोत को उम्मीदवार बनाया था, लेकिन बाद में ओंकार सिंह लखावत को भी मैदान में उतार दिया है। लिहाजा कांग्रेस सरकार अब दबाव में आ गई है। राजस्थान की दो सौ सीट वाली विधानसभा की बात करें तो यहां एक सौ सात कांग्रेसी विधायक हैं। इन एक सौ सात में से छह विधायक बी एस पी के भी हैं। ये सभी विधायक पाला बदलकर पिछले साल कांग्रेस में शामिल हुए थे और इसके साथ ही बारह निर्दलीय विधायकों ने कांग्रेस पार्टी को समर्थन दिया है। इसके साथ ही बीजेपी के पास बहत्तर विधायक हैं और उसे छोटी पार्टियों और निर्दलीय मिलाकर छह विधायकों का समर्थन हासिल है।
ऐसे में वे एक सीट आसानी से जीत सकती है, लेकिन उनकी नज़र कांग्रेस को समर्थन दे रहे निर्दलीय विधायकों, बी एस पी से कांग्रेस में आए विधायकों और कांग्रेस के अंदर चल रहे कुछ विधायकों द्वारा क्रॉस वोटिंग किए जाने की संभावना पर टिकी हुई है, क्योंकि इससे पहले भी गुजरात में राज्यसभा चुनाव से पहले कांग्रेस के कई विधायक पार्टी को छोड़कर जा चुके हैं और यहां कांग्रेस ने बीजेपी पर उसके विधायकों को तोड़ने का आरोप लगाया है। कांग्रेस ने गुजरात से लाए गए उन्नीस विधायकों को राजस्थान के एक रिजॉर्ट में रखा हुआ है और इसी के साथ अब यह देखना होगा कि यह सियासी ड्रामा राज्यसभा चुनाव पर कोई असर डालेगा या नहीं।